हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। आप लोगों का स्वागत है रिया रजावत यूट्यूब चैनल पर। तो आप लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे दीदी आज क्या बनाने जा रही हैं, तो आज मैं बनाने जा रही थी कोफ्ते की सब्ज़ी। और यहाँ मैंने घिया को कद्दूकस कर लिया है। घिया को मैंने अच्छे से छील लिया था, फिर उसको मैंने पानी से वॉश करके उसके बाद मैंने उसको कद्दूकस किया है। और यहाँ मैंने प्याज और टमाटर पानी में भिगो के रख दिए थे। उनको छीलने छीलने के बाद फिर मैंने पानी में भिगो दिया, उनको धो लिया था। तो यहाँ पे मैं मिक्सी के जार में प्याज और लहसुन और एक अदरक का टुकड़ा अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। और यहाँ पे मैंने टमाटर भी पीस लिया है। मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को पीस लिया है। और यहाँ मैं जो मैंने कद्दूकस घिया करी है उसमें मैं थोड़ा सा बेसन डालूँगी। मैंने तीन से चार चम्मच तक बेसन डाल दिया है। इसमें मैं थोड़ी सी हींग डालूँगी, थोड़ा सा नमक डालूँगी और थोड़ी सी मिर्ची डाल दूँगी, क्योंकि मिर्ची मैं कम इसलिए डालूँगी क्योंकि बच्चे नहीं खाते हैं। आप लोगों को पता है कि मिर्ची बच्चे बहुत कम खाते हैं, तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा इग्नोर करना। आप लोग कभी सोच रहे होंगे कि दीदी हाथ से मैश कर रही है, तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हाथ से मैश करने से ही अच्छे से बनती हैं। और ये सब चीज़ें बनाने से पहले आप हाथों को अच्छे से वॉश कर लो, उसके बाद ही बनाओ, क्योंकि कुछ काम ऐसे होते हैं जो हाथों से ही अच्छे होते हैं। और ये पकौड़े वगैरह होते हैं जो ये हाथों से ही अच्छे से बनते हैं। तो यहाँ मैंने ये कुछ चिप्स भुने थे बच्चों के लिए, कचरियाँ भूनी थी, क्योंकि मैं कढ़ाई रख के वैसे बैठी थी, वैसे ही बच्चों ने बोला मम्मी कचरी भून दो। तो यहाँ हम बना रहे हैं कोफ्ते। और किस किस को पसंद है? वैसे जब सब्ज़ी बनती है तो कौन-कौन ऐसा है जो आधे कोफ्ते ऐसे ही खा जाता है? मैं तो नहीं खाती, लेकिन जब मैं कोफ्ते की सब्ज़ी बना रही थी तो बच्चों ने आधे से ज़्यादा कोफ्ते ऐसे ही खा लिए थे। और ये देखो हमारे कोफ्ते सिकने लग गए हैं। और कोफ्ते की सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है और चावल के साथ तुम मज़ा आ जाता है। तो यहाँ मेरे कोफ्ते सिक चुके हैं और मैंने थोड़े से ना हल्के से डार्क डार्क से कोफ्ते सेके थे। और यहाँ मेरे कोफ्ते पूरे रेडी हो चुके थे। तो यहाँ मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा हींग जीरा तेल में, और मैंने अपनी पिसी हुई प्याज, लहसुन और अदरक इसमें डाल दिया। और यहाँ मैं इस कटोरी में निकाल लूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर, मतलब आपकी, आप जितनी सब्जी बना रहे हो उतना निकाल लें। और थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा मिर्च पाउडर, क्योंकि मिर्च पाउडर तो मुझे कम डालना है वरना बच्चे सब्जी नहीं खाएँगे। तो मैं इसको थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी और फिर इस मिक्सचर को मैं इसमें डाल दूँगी और इसको थोड़ी देर के लिए पकने दूँगी। और जब ये थोड़ी देर के लिए पक जाएगा तो देख सकते हैं आप कलर कितना अच्छा आ रहा है। और ये हल्का हल्का सा ना ऑयल छोड़ने लग गया था, तो फिर मैंने इसमें डाल दिए थे अपने टमाटर। टमाटर भी मैंने पीस लिए थे। तो आप इसको पीस के बनाओ ना, जैसे ये सारी चीज़ों को पीस लोगे ना आप तो ज़्यादा सब्ज़ी टेस्टी बनती है। तो देखो यहाँ पे कलर कितना चेंज होने लग गया और कलर बहुत अच्छा लग रहा है और सब्ज़ी भी सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। मैंने तो शाम को सब्ज़ी बनाई थी, शाम को ही सारी सब्ज़ी ख़त्म हो गई थी। और ये मैंने बन, इसमें डाल दिया है थोड़ा सा दही। आप है ना जैसे कोफ्ते बनाए, पनीर बनाए या चाप वगैरह बनाए तो उसमें ना मसाले में ना थोड़ा सा दही डाल दो, इससे ना सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो थोड़ा सा अच्छा आ जाता है। और ये आप देख रहे होंगे मैंने क्या डाला है, तो ये मैंने डाली है मलाई, जो हम लोग दूध की मलाई निकाल के रखते हैं, तो ये वो मलाई है।
तो एक तरीके से आप इसे ये भी बोल सकते हैं कि मैंने मलाई कोफ्ते बनाए हैं, बट मलाई कोफ्ते थोड़े से अलग बनते हैं। पर मैंने यहाँ पे थोड़ी सी इसमें मलाई डाल दी थी ताकि जो इसका सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो थोड़ा सा अच्छा आ जाए। तो मेरा मसाला बहुत अच्छे से पक चुका था, खुशबू बहुत अच्छी आ रही थी। तो यहाँ देखो मैंने पानी डाल दिया था और पानी को मैंने अच्छे से उबाल लिया था। मैं कोफ्तों को पानी जब उबल जाएगा तब डालूँगी, क्योंकि अगर हम कोफ्ते को पहले ही डाल देंगे तो सारे कोफ्ते ना गल गल से जाएँगे और फट फट से जाएँगे। और यह हमारी कोफ्ते की सब्ज़ी तैयार है। तो किस किस को खानी है जल्दी से आ जाओ, मज़ा आ गया। और उसके बाद में यहाँ पे शाम का टाइम था तो मैं डाल रही थी पौधों में पानी, क्योंकि आजकल पौधों को पानी सुबह शाम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, क्योंकि धूप ही इतनी तेज़ होती है। सुबह पानी दे दो, शाम तक पौधे एकदम मुरझा जाते हैं। तो मैं सुबह शाम दोनों टाइम पानी देती हूँ। और सच बताना किस किस को पौधे अच्छे लगते हैं मतलब जब कभी हम उदास होते हैं तो पौधों के पास जाके बैठ जाते हैं तो थोड़ा अच्छा सा फीलिंग आती है ना, थोड़ा अच्छा अच्छा सा लगता है। और सच में अगर कहते हैं कि आप पौधों के पास बैठो ना तो ऐसा लगता है कि आपके जो माइंड में जो भी टेंशन है, जो भी परेशानी है, वो सारी कम सी हो गई है। तो यहाँ मैंने पानी वगैरह डाल दिया था और शौर्य और परी खेल रहे थे, यहीं पे मैं उन्हीं से बातें कर रही थी। तो सच में कभी-कभी तो काम कर देते हैं और कभी-कभी बहुत ज़्यादा मक्कारपना दे जाते हैं बच्चे। तो <laughs> वैसे तो कभी-कभी कर ही देते हैं, बस बच्चे हैं, मनमौजी होते हैं, कभी मन करता है तो करते हैं, नहीं करता तो नहीं करते हैं। तो यहाँ मेरा पानी डल चुका था, तो इस टाइम पानी आ रहा था तो मैंने सोचा कूलर में भी पानी डाल देती हूँ। तो यहाँ कूलर में पानी में डाल देती हूँ ना, जैसे मैंने एक दिन पानी डाल दिया तो कूलर में पानी दो दिन तक, दो तीन दिन तक चल जाता है। तो बस ऐसे ही करना पड़ता है, जैसा होता है उसी तरीके से मैनेज करना पड़ता है। तो यहाँ मैंने कूलर में भी पानी डाल दिया है। तो अब पानी है ना एक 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 दिन छोड़ के आता है। और यहाँ मैं पानी, पौधों में पानी भी डाल रही थी, कूलर भी आ, मैं पानी भर रही थी और यहाँ पे मैं थोड़ी सी योगा भी कर रही थी। जब से मुझे कोविड हुआ है तो मैं सुबह उठ के थोड़ी थोड़ी सी योगा कर लेती हूँ। और यहाँ पे परी भी करने लग गई थी, मुझे देख के आज परी भी जल्दी उठ गई थी, तो मुझे देख के वो भी थोड़ी थोड़ी योगा करने लग गई थी। तो बस मेरे को यही दो चार स्टेप कर लेती हूँ जिससे मेरी बॉडी थोड़ी सी खुली खुली सी हो जाए, क्योंकि जब हम सुबह उठते हैं तो हमारी बॉडी थोड़ी सी ढीली ढीली सी रहती है। तो थोड़ा योगा वगैरह करने से ना थोड़ा फुर्ती सी आ जाती है शरीर में। तो देखो आप परी को यहाँ परी कर रही थी तो मैंने सोचा चलो शूट होने तो देखो। और <laughs> परी के तो ऐसे ही काम रहते हैं, परी शौर्य ये योगा कर रही है, पता नहीं क्या कर रही है। और उसके बाद यहाँ पे मैं धोने लग गई थी कपड़े, क्योंकि कपड़े भी रखे हुए थे। एक दिन पहले हमारे यहाँ पानी नहीं आया था तो मैंने कपड़े ऐसे ही बाल्टी में भर के रख दिए थे। यहाँ पे पानी थोड़ा सा रुक रुक के आता है तो मैं यहाँ पे कपड़े भी धो ले रही थी। मैंने कहा पानी आ रहा है तो कपड़े भी धो देती हूँ। और उसके बाद मैं लगाने लग गई थी झाड़ू पोछा, तो यहाँ पे झाड़ू पोछा मेरा लग चुका था। नीचे अंदर कमरे में लगा के आ गई थी मैं, बाहर कमरे में भी लगा दिया था, किचन भी लगा दिया था मैंने, सब सब काम हो चुका था। बस यही झाड़ू पोछा लगा के और बस मैं जा रही थी नहाने के लिए। तो यहाँ पे सुबह सुबह है ना, ये है ना पानी आ जाता है ना, तो पानी का काम सबसे पहले करना पड़ता है, फिर है ना टेंशन हो जाती है पानी कितने दिन तक नहीं आएगा, तो इस वजह से।
हाँ।
कितने का आया?
प्रैक्टिस।
अच्छा। तो ये मंगा लिया है मैंने चिड़ियों का पानी रखने के लिए। पहले तो हम उसी में ही रखते थे और अब मैंने मंगा लिया है। तो चलो इसमें पानी रख दो। जाओ। तो यहाँ पे मैंने चिड़ियों को पानी रखने के लिए मिट्टी का बर्तन मंगा लिया था। अभी तो लॉकडाउन चल रहा था तो इस वजह से नहीं मिल पा रहा था तो मैं प्लास्टिक के बर्तन में रख देती थी। पहले भी रखती थी लेकिन वो बर्तन टूट गया था तो मैंने दोबारा से मंगा लिया है बर्तन और चिड़ियों को पानी रख दिया है उसमें। और ये देखो।
अभी मैं
क्या करा रही हो?
टेबल।
शौर्य तुम्हें कितने तक टेबल याद है? शौर्य इधर देखो कितने तक टेबल याद है?
सेवनटीन। सेवनटीन।
अभी तुमसे भी लिखवाऊँगी मैं। ठीक है ना? हाँ बता रही हूँ मैं भी। लिखो लिखो। ये बिना देखे लिख रही हो या देख के लिख रही हो?
बिन देखे।
ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग का व्लॉग था और मम्मी यहाँ पे सब्ज़ी बना रही थी। आप में से कई सारे लोग मुझसे बोलते हैं कि आपकी सासू माँ गुस्से में रहती हैं और व्लॉग्स में नहीं आती हैं तो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि मम्मी वीडियो में आना कंफर्टेबल नहीं करती हैं। तो और कुछ टाइम वेट करिए, मैं आपको ससुर जी से भी मिलवाऊंगी। एक सही टाइम का वेट करिए क्योंकि मैं भी चाहती हूँ पापा को वीडियो में लाना।
प्रोटेक्शन कलर दिया पेन
तो आज शौर्य की बुक्स आ गई हैं, अब शौर्य पढ़ेगा। पढ़ेगा भाई?
नहीं
है? पढ़ता तो है नहीं।
वो बनाना।
इतनी सारी बुक्स हैं, ऑनलाइन पढ़ाइयाँ हो रही हैं और बुक्स इतनी सारी हैं।
तरबूज का
पढ़ाई लिखाई तो होती नहीं है। क्यों भाई?
हाँ
इधर सामने।
हाँ।
पढ़ाई लिखाई तो होती नहीं है। हैं? और ये इतनी सारी कॉपी हैं, किताबें हैं, अभी पापा दिलवा के लाए हैं।
अरे आज मैं इसका ये भाई ये
अब ये बुक्स आ गई हैं, ये देखने के लिए नहीं आई हैं, सुनाई दे रही है?
हम्म।
हाँ, रोज क्लास लेनी है।
इतनी तमीज नहीं है। सत्ताईस किताबन की तो सत्रह। वे कह रहे वहाँ के गिन लो किताबें। अरे तुरंत बात को समझो, नीचे फटाफट पलट के हाल गिन लेते।
ट्वेंटी थ्री पे
अकल नहीं है ना।
अभी कोई बुक का पेज भेज मम्मी।
मैंने कहा कि बच्चा इतने होशियार होते हैं कि पापा ने नहीं गिनी तो हम फटाफट गिन लें।
मम्मी अब मम्मी सुनो, अगर कोई कोई बुक का पेज वेज खराब हो, खराब वराब हो कोई बुक का पेज।
मम्मी क्या होता है, ये ये सारे करने के हैं काम।
रही है चाय कौन कौन चाय पिएगा? आ जाओ जल्दी से, शाम की चाय बन रही है। और यहाँ हो रहा है दूध गरम। मम्मी, पापा और मैं पियेंगे चाय। बच्चों को अभी थोड़ा थोड़ा सा दूँगी दूध। जिस जिसको चाय पीनी है वो आ जाओ जल्दी से, चाय के साथ थोड़ा सा नाश्ता भी करेंगे।
मम्मी चाय बना रही हो क्या?
हाँ चाय बना रही हूँ।
अच्छा।
आप लोग भी पी लो चाय। तो चाय बना के मैं मम्मी पापा को दुकान पे भिजवा दूँ और परी शौर्य तो नहीं पियेंगे। जब इनका मन होता है तब पी लेते हैं, वरना नहीं पीते हैं। तो मैं थोड़ी सी चाय पीऊँगी और मेरा कप ये रहा, आप लोगों को पता ही है। इतना भर के नहीं पीती पीती तो थोड़ा सा ही हूँ।
मम्मी। मम्मी ने चाय बना लिया है। कौन कौन मामा मौसी चाय पीने के लिए आ रहे हैं? जल्दी जल्दी आ जाओ चाय पी लो। देखो मम्मी चाय डाल रही है अभी।
आएँगे कैसे? फ़ोन में से कैसे पियेंगे सब? बताओ।
वैसे आ जाए ना।
कैसे आ जाए? बताओ।
हमने खुशी से।
इतने सारे बड़ों को, इतने सारे मामा मौसियों को परी चाय बना के पिलाएगी, ठीक है ना? <laughs> परी बना लोगी चाय? परी चाय बहुत अच्छी बनाती है। परी को चाय बनाना सिखा दिया है। इसकी दादी ने चाय बनाना सिखाया है। परी को चाय बहुत अच्छी बनाती है। कभी आप लोगों से मिलेगी तो परी चाय बना के पिलाएगी, ठीक है ना? <laughs> मैं नहीं पिलाऊँगी, परी पिलाएगी चाय बना के। परी ने अपने मामा को भी पिलाई थी और अब इसके नाना नहीं है, एक बार नाना को पिलाई थी तो नाना को भी इसके हाथ की चाय बहुत अच्छी लगी थी, बहुत अच्छी। और शायद आप लोगों को भी अच्छी लगेगी। <laughs> तो शौर्य यहाँ पे चाउमीन लेके आया था और हम खा रहे थे चाउमीन, मम्मी पापा दुकान पे थे। तो आज बहुत टाइम बाद चाउमीन खा रही हूँ मैं। जब ये अभी मायके गई थी तभी मैंने वहाँ पे चाउमीन खाई थी। तो यहाँ मैंने प्लेट में डाल ली थी चाउमीन। परी नहीं खाती है चाउमीन, परी को चाउमीन अच्छी नहीं लगती है, पर शौर्य और मुझे चाउमीन बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। मैंने परी से कहा भी था कि परी खा लो, तो परी नहीं खाती है और पापा नहीं खाते हैं, पापा को भी अच्छी नहीं लगती है, मम्मी भी बहुत कम खाती हैं। बस ये चाउमीन के जो लवर हैं वो शौर्य और हम ही हैं। तो यहाँ पे हम लोग आप लोगों को मेरी आज की वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करना, और जो लोग मेरे चैनल पे नए जुड़ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और आज बहुत अच्छी हवा चल रही है तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा बाहर खड़ी हुई थी, यहाँ पे कपड़े सूख रहे हैं, सभी के घर में सूखते होंगे यार इस टाइम तो, शाम के टाइम ही उठते हैं कपड़े।
तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। और ये शौर्य देखो पता है क्या कर रहा है, यहाँ पे ये पतंग उड़ा रहा है। ये पतंग का बहुत ज़्यादा उड़ाने में माहिर है ये, मतलब इतना पिटता है मुझसे, लेकिन फिर भी पतंग नहीं उड़ाना छोड़ता है। छोड़ता क्या है, इसके पापा को भी पतंग उड़ाना बहुत ज़्यादा पसंद था। तो कहते हैं ना माँ बाप की आदतें बच्चों में आती हैं, तो कुछ आदत इसकी आ रखी है। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.